आज के इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे paytm stock के बारे में। यहाँ देखें तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक में सिक्स परसेंट तक की तेजी देखने को मिली थी और यहाँ देखेंगे तो एक बड़ी न्यूज़ ट्रेंड होते हुए दिखी है। यहाँ मैं आपको दिखाऊं कि आरबीआई ने रिजेक्ट कर दिया है ये जो पेमेंट एग्रीगेटर लाइसेंस इसने अप्लाई करे थे और कहा है कि अगेन आप री अप्लाई कर सकते हैं। इस न्यूज़ के बाद भी काफ़ी डाउन ट्रेंड दिखे थे, अगेन जो है ये रिजेक्शन दिखा है पेमेंट एग्रीगेटिव सर्विस के लिए और जिसको लेकर के इस समय थोड़ा बहुत पैनिक सेलिंग हो सकता है। यहाँ देखें तो जो ब्रोकर है, फॉरेन ब्रोकर का कंटिन्यूस बाइंग कॉल दिखा है, क्योंकि फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी काफ़ी इस स्टॉक में थे। और इसके साथ ही रिसेंट में हमने देखा कि जापानीज कंपनी ने 4.5% स्टेक को सेल करे थे सेवनटीन्थ नवंबर को, जिसके बाद ये हेवली सेलिंग देखने को मिला था। लेकिन इसी बीच देखें तो सिटी के तरफ से जो paytm के टारगेट आए वो 1055 यानी 1055 रुपीज़ के टारगेट सिटी ने दिए हैं। इसके साथ ही यहाँ टेक्निकली देखेंगे तो ट्रेंड अभी भी वीक है, यहाँ देखेंगे ट्रेंड वीक है और अगेन ऊपर के लेवल पे सेलिंग देखने को मिला है। As per historical technically chart को अगर आप देखें तो कहा जाता है कि जो भी अनफिल्ड गैप अप या गैप डाउन है, वो चाहे गैप अप हो या फिर गैप डाउन हो, उसको कंपनी के जो चार्ट हैं वो फील जरूर करती है। तो एज ऑफ now एक रिसेंट में गैप डाउन दिख रहा है, लेकिन इस समय थोड़ा बहुत वीक लग रहा है स्टॉक। अगर आप बाइंग करते हैं तो स्ट्रिक्टली एसएल जो आपका होना चाहिए 440 के स्ट्रिक्टली एसएल को फॉलो करेंगे। पहला टारगेट 520 और दूसरा टारगेट 600 होना चाहिए। हालांकि बाइंग करनी है तो काफ़ी स्मॉल क्वांटिटी ले, हेवली इन्वेस्टमेंट करने से बचेंगे। और जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं, मुझे नहीं लगता कि इस समय पैनिक सेलिंग करना चाहिए, क्योंकि पैनिक सेलिंग और फोमो बाइंग यही दो कारण होता है मेजर लॉस का।